जय गुरुजी संगत जी। गुरुजी के श्री चरणों में कोटि कोटि प्रणाम और गुरुजी की प्यारी प्यारी डिवाइन संगत को जय गुरुजी। गुरुजी का ये परिवार हमारा कितना कितना बढ़ चुका है, कितना दूर तक ये सिर्फ और सिर्फ गुरुजी जानते हैं और we are so blessed to have you Guruji. So thank you so much Guruji. आपने हमें अपने साथ जोड़ा, हमें इस कुर्बानी से जोड़ा, जिसके हर शब्द में blessings हैं, हर शब्द में हमें बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी बातें सीखने के लिए मिलती हैं। तो आपका कोटि कोटि शुक्राना। और इसी विनती के साथ कि गुरुजी हमेशा हमेशा हमारे साथ रहें, हमें सद्बुद्धि दें, हमें कुसंगत से बचाएं और हमेशा हमें अपने श्री चरणों से जोड़े रखें, हमारे परिवार की रक्षा करें और हमें हर हर दुख से बचाएं और हमें अपने गुनाहों की जो भी मतलब हमें, क्योंकि 90% कष्ट गुरुजी अपने ऊपर लेते हैं, अपनी संगत के गुरुजी बहुत दयालु हैं, पर 10% तो हमें ज़रूर काटने होते हैं, पर गुरुजी उसे भी बख्श देते हैं। गुरुजी के साथ रहकर उन्हें भी हम खुद से नहीं काट सकते, वह भी गुरुजी ही कटवाते हैं। तो प्लीज़ गुरुजी हमें इतनी सहन शक्ति दें कि हम अपने कर्म और ना बढ़ाएं और हमेशा हमेशा आपकी रजा में ही रजा रहे, राजी रहें। सो इसी विनती के साथ मैं गुरुजी का सत्संग 66 स्टार्ट करती हूँ गुरुजी के दिव्य मंत्र के साथ। ॐ नमः शिवाय, शिवजी सदा सहाय, ॐ नमः शिवाय, गुरुजी सदा सहाय। सत्संग 65, ये सत्संग मुनीत जाखड़ अंकल का है, चंडीगढ़ से। नशे से मुक्ति। अंकल जी लिखते हैं, बचपन में जालंधर जाने पर मैं सदा अपने ननिहाल में रहता था। परिवार के सदस्य गुरुजी के दर्शन के लिए जाते थे और एक ऐसे ही अवसर पर मैंने भी उनके साथ गुरुजी के दर्शन किए। उनके मंदिर में प्रवेश करते ही वहाँ पर तीव्र सुगंध थी, जैसे किसी ने पूरे कक्ष में कोई इत्र बिखेरा हुआ हो। हम बैठकर भक्तों को आते हुए और गुरुजी का आशीर्वाद लेते हुए देखते रहे। उसके पश्चात उन्होंने एक जल को अपनी माला से अभिमंत्रित किया और हमने बारी बारी से उस जल को ग्रहण किया। उस जल में से एक विशेष महक आती थी। बच्चे होते हुए भी हम बिना दंगा या बेच छेड़खानी किए हुए एक स्थान पर बैठ सकते थे। मेरे पिता एक ईश्वर के अतिरिक्त किसी को नहीं मानते थे। उन्होंने मेरी माँ को भी गुरुजी के पास जाने के लिए मना किया था क्योंकि यह उन्हें पसंद नहीं था। अतः हमने गुरुजी के पास जाना बंद कर दिया। कोई आठ वर्ष के लिए हम गुरुजी के पास नहीं गए, पर हमारे अन्य संबंधी उनके पास जाते रहे। गुरुजी उनको हमें उनके पास लाने के लिए कहते थे। फिर गुरुजी दिल्ली चले गए। 2003 में मैं अपने एमबीए के लिए दिल्ली आ गया। मुझे नशे की लत पड़ गई। मैं अकेला रहता था और मद्यपान करना अच्छा लगता था। अपने अभिभावक अभिभावकों के कहने पर मैंने अपने यकृत का परीक्षण की करवाया। यकृत मीन्स लिवर। सो यह परीक्षण पहले भी करवाया था और परिणाम अशुभ होते हुए भी मैंने उनकी अवहेलना की थी। स्वस्थ मनुष्य का परिणाम 40 आई यू प्रति लीटर होना चाहिए, मेरा 347 347 था। स्पष्ट था कि यदि मैंने मद्यपान नहीं छोड़ा तो मुझे यकृत का सूत्रण रोग होने की पूरी संभावना थी, जो निश्चित रूप से घातक हो सकता था। मेरी माँ मेरे साथ रह रही थी। हम वसंत कुंज से द्वारका मकान बदल रहे थे और वह मेरी सहायता करने आई थी। मेरी माँ धार्मिक प्रवृत्ति की थी और नियमित रूप से गुरुजी के पास जाकर उनकी कृपा और मेरे स्वास्थ्य के लिए प्रार्थना करती थी। एक दिन गुरुजी ने उन्हें बताया कि उनकी संतान को कष्ट है और मुझे लाने के लिए कहा। मैं गया। मेरे पिता को यह पता नहीं था। हर संध्या को मैं सीधा उनकी संगत में जाकर चाय और लंगर ग्रहण कर वापस आता था। कुछ भक्त सत्संग सुनाते थे कि कैसे गुरुजी ने उनके कष्ट दूर किए। वहाँ पर कई ऐसे अनुयायी थे जिनको हृदय रोग, कैंसर और धन के अभाव से मुक्ति प्राप्त हुई थी और अब वह प्रसन्न थे। गुरुजी ने माँ को दस दिन तक लगातार आने के लिए कहा। मेरे लिए ताम्र lota भी मंगवाया मंगाया जिसे उन्होंने अभिमंत्रित किया और मैंने उसमें से जल पिया। उनके पास बैठे हुए मेरे मन में केवल उनके आशीर्वाद का विचार रहता था। इन्हीं दिनों मैंने एक अन्य चिकित्सक से भी परामर्श लिया। मेरे एक मित्र ने उसके बारे में बताया था। मेरे मित्र को भी यही रोग था और वह मेरे जैसी ही औषधियाँ ले रहा था। चार मास के बाद भी उसका उपचार पूरा नहीं हुआ था। एक दिन गुरुजी ने मेरी माँ को कहा कि मैं स्वस्थ हो गया हूँ, उन्हें और उन्हें चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है। मुझे पुनः सब परीक्षण भी करवाने को कहा। जब मेरे परीक्षण हुए तो परिणाम 40 आयु प्रति लीटर आया, तो जो सामान्य था। मैं समझ नहीं पाया कि यह चमत्कार कैसे हुआ। मैंने गुरुजी को उनके आशीष के लिए धन्यवाद देना चाहा तो उन्होंने मेरे से प्रश्न किया कि क्या मैंने परीक्षण करवा लिए थे और मैंने हामी भरी। वह बोले, ठीक है ना, जा ऐश कर। मेरी माँ और मेरे, मैंने उनके चरण स्पर्श किए और हृदय से उनको धन्यवाद दिया। जय गुरुजी, अनंतम शुक्राना गुरुजी। नानी का हृदय रोग। उस रात मेरी नानी और माँ ने एक और चमत्कार सुनाया जो दस वर्ष पूर्व हुआ था। मेरी नानी को दिल के दौरे तीन बार पड़ चुके थे और चिकित्सकों ने उनका उपचार यह कहकर मना कर दिया था कि वह जीवित नहीं रह पाएंगी। मेरी माँ और मेरे मामा जी गुरुजी के पास आधी रात को पहुँचे। उन्होंने उन्हें पान के पत्ते लाने के लिए कहा, जिन्हें उन्होंने नानी के साथ वाले कमरे में पूजा कर अभिमंत्रित किया। इन पान के पत्तों को मेरी नानी के हृदय स्थल पर रख गया रखा गया। दस मिनट के पश्चात मेरी नानी जी का मूत्र हुआ, जो एक सकारात्मक संकेत था। यह देखकर चिकित्सक उन्हें तुरंत लुधियाना के एक चिकित्सालय में बाईपास के लिए ले गए। गुरुजी के बिना मेरी नानी आज जीवित नहीं होती।
कुछ अनुभवों की व्याख्या करना कठिन है, किंतु वह होती हैं, उन्हें केवल स्वीकार किया जा सकता है। मेरे उपचार के उपरांत गुरूजी के प्रति मेरी श्रद्धा में वृद्धि हुई है। उनका आशीष हमारे परिवार पर सदा बना रहे। जय गुरुजी। अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुजी। ये सत्संग मुनीत जाखड़ अंकल का है, चंडीगढ़ से। गुरुजी और प्यारी डिवाइन संगत जी, अगर सत्संग पढ़ने में मुझसे कोई भी कोई भी मिस्टेक हुई हो तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिएगा। और जय गुरुजी, शुक्राना गुरुजी। अगर आप सभी ने अभी ये सत्संग गुरुजी का Learning never ends चैनल, जिस पर ये Divya Abha ग्रंथ का पढ़ने की सेवा गुरुजी करा रहे हैं, अगर आपने ये सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, जिससे आप गुरुजी के प्यारे प्यारे डिवाइन सत्संग सुनते रहें और गुरुजी की कृपा, गुरुजी की blessings लेते रहें। जय गुरुजी। अनंतम अनंतम शुक्राना गुरुजी।